नमस्कार, आप देख रहे हैं ABNN NEWS. मैं हूं आपके साथ में मनीषा झा। टीएमसी नेता और राज्यसभा सांसद सुष्मिता देव ने काफिले पर हमले के मामले में कार्रवाई न करने पर त्रिपुरा पुलिस पर निशाना साधा है। मालूम हो कि पिछले दिनों सुष्मिता देव के काफिले पर हमला हुआ था, जिसके बाद इस हमले का एक वीडियो सुष्मिता देव ने पुलिस को दिया था। वहीं पुलिस का कहना है कि जो वीडियो उन्हें दिया गया था वह काफी छोटा है और उससे आरोपियों के बारे में बहुत अधिक जानकारी नहीं मिली है। पुलिस के इस बयान पर सुष्मिता देव ने भड़कते हुए ट्वीट किया कि अगली बार जब हमला होगा मैं लंबा वीडियो बनाऊंगी और अपने ऊपर हमला करने वालों से कहूंगी कि वे हमें पीटने और कार पर हमला करने से पहले अपना नाम, अपना पता और फोन नंबर दे जाएं। उन्होंने आगे लिखा कि त्रिपुरा पुलिस के लिए कार्यकर्ताओं को लगी चोटें गंभीर अपराध नहीं है। साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री बिप्लब देव पर निशाना साधते हुए कहा कि कृपया पुलिस को अच्छा ट्वीट लिखकर दीजिए। दरअसल सुष्मिता देव त्रिपुरा के दौरे पर हैं। ऐसे में पिछले दिनों उन्होंने अपने काफिले पर हमले का आरोप लगाया था। सुष्मिता देव का आरोप था कि उनके काफिले पर भाजपा के गुंडों ने हमला किया। इतना ही नहीं, वे हमलावरों पर कार्रवाई के लिए लगातार विरोध प्रदर्शन भी कर रही हैं, जिसके जवाब में पुलिस ने कहा कि सुष्मिता देव की शिकायत पर केस दर्ज किया गया था और जांच में नौ लोगों के खिलाफ सबूत भी मिले। उनके खिलाफ नोटिस भी जारी किए गए। साथ ही शिकायतकर्ता द्वारा हमले का कथित छोटा वीडियो और चार लोगों के नाम दिए गए थे। हालांकि इनके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं दी गई थी, जिससे संदिग्धों की पहचान में भी मदद नहीं मिली। ऐसे में इनपुट के आधार पर चार लोगों की पहचान की गई, लेकिन इन लोगों के पास पर्याप्त सबूत थे कि वे हमले के समय मौके पर मौजूद नहीं थे। ऐसे में तो यही लगता है कि शिकायतकर्ता द्वारा जानबूझकर इन व्यक्तियों को फंसाने का प्रयास किया गया ताकि जांच ड्यूटी पर दबाव डाला जा सके। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी और अहम खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।